नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार में नई सरकार यानी कि नीतीश कुमार की सरकार को 12 फरवरी को विश्वास मत हासिल करना है। इसके पहले बिहार में जोर आजमाइश का दौर जारी है। दावा है कि जेडीयू के विधायक टूट रहे हैं, दावा है कि कांग्रेसी विधायक टूट रहे हैं और इसी बीच आज जो बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है वो यह कि तेजस्वी यादव ने अपने तमाम विधायकों को कैद कर लिया है। कल तक यह खबर थी या आज तक यह खबर थी कि जेडीयू के विधायक टूट रहे हैं। दिन में जब जेडीयू की बैठक से छह विधायक नदारत रहे, तब यह चर्चा चल पड़ी कि क्या ये सभी विधायक नाराज हैं, क्या ये सभी छह विधायक जो अनुपस्थित रहे वे तेजस्वी यादव के संपर्क में हैं। और इसी चर्चा के बीच जो बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है वो यह कि तेजस्वी यादव ने अपने तमाम विधायकों को कैद कर लिया है। 48 घंटे तक वे सभी विधायक डिप्टी सीएम वाले जो पांच देश रत्न मार्ग का जो बंगला है, जो डिप्टी सीएम के लिए अलॉट है, उसी बंगले में कैद रहेंगे। दरअसल तेजस्वी यादव ने अपने तमाम विधायकों की बैठक बुलाई थी। शाम छह बजे से बैठक था, लेकिन उसके पहले ही तमाम विधायक तेजस्वी आवास में जुटने लगे थे। बैठक की जब शुरुआत हुई उसके बाद कई बिंदुओं पर चर्चा हुई, लेकिन अंतिम जो निष्कर्ष निकला उस बैठक का कि हम आप तमाम विधायक इसी आवास में रहिए और आज से लेकर कल और परसों जब सोमवार को सदन में विश्वास मत हासिल करना है सरकार को, तो इस दौरान हम तमाम जो विधायक हैं वे सीधे विधानसभा कूच करेंगे, यानी एक एक साथ इकट्ठे सभी विधायक विधानसभा कूच करेंगे। तो अभी तक की जो सबसे बड़ी खबर वो है कि तेजस्वी यादव अपने आवास में अपने तमाम विधायकों को रखेंगे उसी बंगले में, जिस बंगले की चर्चा पूरी, पूरे देश भर में हुई थी कि तेजस्वी यादव 2017 में डिप्टी सीएम बने तो उस बंगले को चकाचक कराया। हालांकि उसके बाद उस बंगले से उनकी विदाई भी हो गई थी और एक बार फिर से अब उस बंगले से विदाई होने वाली है। लेकिन विदाई से पहले तेजस्वी यादव ने अपने तमाम विधायकों को उसी बंगले में बुलाया, बैठक की और बैठक के बाद यह तय किया गया कि आप सभी विधायक जो आरजेडी के उन्यासी विधायक हैं वे सभी विधायक उस इसी बंगले में अगले 48 घंटे तक रहेंगे। लेकिन आखिर तेजस्वी यादव को ऐसा निर्णय लेने के लिए या फिर आरजेडी नेतृत्व को ऐसा निर्णय लेने के लिए क्यों बाध्य होना पड़ा, अभी तक यह जानकारी नहीं मिल पाई है। लेकिन खबर है कि आरजेडी की बैठक से कई विधायक अनुपस्थित है, वे नहीं पहुंचे हैं। और यही वजह है और आरजेडी नेतृत्व को यह लगने लगा है कि हो सकता है कि सत्ताधारी गठबंधन हमारे विधायकों में सेंध लगा दे, तरह तरह के डरा धमका कर या प्रलोभन दे करके हमारे विधायकों को तोड़ ले। तो इसी डर से कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इसी डर से तेजस्वी यादव ने अपने सभी विधायकों को कहा है कि आप यहीं रुकिए, आपके लिए सारी व्यवस्था करा दी जाएगी। और कहीं ना कहीं यही डर है। हालांकि यह डर सिर्फ आरजेडी को नहीं, आरजेडी से पहले देखिए कांग्रेस पार्टी अपने तमाम जो 19 विधायक थे उनको शिफ्ट कर दिया दूसरे स्टेट में। ती-, हालांकि 3 विधायक नहीं गए हैं, 16 विधायक ही हैदराबाद गए हैं। आनन फानन में उन तमाम विधायकों को एयरलिफ्ट करा करके हैदराबाद ले जाया गया और कई दिनों से, हफ्ते भर से वे तमाम जो विधायक हैं, जो कांग्रेसी विधायक हैं, वे हैदराबाद में हैं। और खबर है कि वोटिंग के दिन, जिस दिन विश्वास मत हासिल करना है सरकार को, उसी दिन सुबह सुबह वे सभी पहुंचेंगे और सीधे विधानसभा जाएंगे। और कांग्रेस के बाद जो सबसे बड़ा दल है, सबसे बड़ी पार्टी है बिहार में आरजेडी, उन्होंने भी निर्णय लिया, आरजेडी नेतृत्व ने भी निर्णय लिया है कि हम अपने तमाम विधायकों को एक साथ रखेंगे, इकट्ठा रखेंगे, ताकि विरोधियों को की चाल या उनकी जो साजिश है वो कामयाब नहीं हो सके। यानी कि नीतीश कुमार और भाजपा की चाल को नाकाम करने के लिए तेजस्वी यादव ने यह फैसला लिया है कि हम तमाम विधायकों को एक साथ रहेंगे, हम तमाम लोग साथ रहेंगे। और बाजाबता इसकी सूचना भी सभी विधायकों को दे दी गई है कि भाई आप अपने आवास से कपड़ा वगैरह जो सामान है वो मंगवा लीजिए। और उस इसके बाद तमाम विधायक घर से अपने आवास से सामान मंगवा रहे हैं, कपड़ा लत्ता मंगवा रहे हैं और भोजन से लेकर के पूरी भोज भात की जो व्यवस्था है वो तेजस्वी आवास उसी बंगले में, बड़ा बंगला है और उसी बंगले में सभी विधायक रहेंगे। तो हमें लगता है या फिर जो जानकारी निकल करके सामने आ रही है कि इसके पीछे की वजह यही है कि कहीं ना कहीं आरजेडी का नेतृत्व तो डर गया है। डर इसी बात को लेकर के है कि अगर हमारे विधायक बाहर रहेंगे तो टूटने से कोई नहीं बचा सकता है, लिहाजा डैमेज कंट्रोल पहले ही कर लिया जाए। अगर हमारे सभी विधायक साथ रहेंगे, हमारे सामने रहेंगे, तो वे लोग सेंध लगाने में नाकाम हो जाएंगे और इस तरह से हम सरकार को संकट में डाल सकते हैं। सरकार के खिलाफ हम अविश्वास प्रस्ताव, सर, सरकार जब विश्वास प्रस्ताव लाएगी तो हम लोग उसके खिलाफ में वोट करेंगे और हम लोगों के पास संख्या बल है जिससे हम विश्व सरकार को पराजित कर सकते हैं। हालांकि संख्या बल के हिसाब से बात कर लें तो सत्ताधारी गठबंधन के पास 128 विधायकों का समर्थन है, जबकि बहुमत के लिए 122 विधायक चाहिए। तो कुल मिलाकर के बहुमत का आंकड़ा तो कहीं ना कहीं एनडीए के पक्ष में दिख रहा है, लेकिन जिस तरह से किलेबंदी की जा रही है उससे लगता है कि कहीं ना कहीं आरजेडी के अंदर आरजेडी नेतृत्व को लगता है कि अगर हमने किले किलाबंदी नहीं की, कांग्रेस की राह पर नहीं हम, हम चले तो निश्चित तौर पर हमारी पार्टी में, हमारे विधायक दल में टूट हो सकती है। तो ऐसा लगता है कि उसी टूट, संभावित टूट से बचने के लिए लालू प्रसाद यादव ने यह चाल चली है, क्योंकि कहा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव की सलाह पर ही कांग्रेस नेतृत्व ने अपने तमाम विधायकों को दूसरे स्टेट यानी कि तेलंगाना भेजा है और तेलंगाना में सात आठ दिनों से वे विधायक वहां पर कैद हैं, फाईव स्टार होटल में कैद हैं। और अब आरजेडी के विधायक अपने फाईव स्टार जो सरकारी बंगला है, फाईव स्टार बंगला, उसी बंगले में, पटना के बंगले में आरजेडी के विधायक कैद रहेंगे। तो निश्चित तौर पर हर घंटे कुछ न कुछ नया डेवलपमेंट निकल करके सामने आ रहा है और उसी के तहत अब यह खबर है कि तेजस्वी यादव ने अपने सभी विधायकों को बंगले में कैद कर लिया है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation.